नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेक्निकल हेल्पर भर्ती 2022 के बारे में। दोस्तों यहाँ पे इस वैकेंसी के बारे में हम डिटेल में बात करें उससे पहले मैं बता दूँ, अगर आप लोग जो है टेक्निकल क्षेत्र से हैं तो फिर भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं या उसके अलावा भी यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। ये जो है 12th पास के लिए वैकेंसी है, जिसमें टोटल पोस्ट यहाँ पे आप लोग का दिया गया है 1520 पदों पे ये वैकेंसी है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं अगर आप किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी से हैं। एज की बात करें तो 18 से लेकर जो है 28 वर्ष तक कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पे 13,500 से स्टार्ट हो जाएगी। प्रॉपर जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देते हैं तमाम जानकारी डिटेल में। दोस्तों ये जो है वह न्यूज़ आउटलेट है दैनिक भास्कर की, और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कहा गया कि जो है टेक्निकल हेल्प, हेल्पर के पच-, 1520 पदों की निकली वैकेंसी। यहाँ पे प्रॉपर जानकारी आपको मिलेगी। शैक्षणिक योग्यता की सबसे पहले हम बात कर ले तो यहाँ पे कहा गया है कि सेकेंडरी जिन्होंने पास किया है मान्यता प्राप्त बोर्ड से, तो आप लोग आवेदन कर सकते हो। विस्तृत जानकारी आपको ऐसे वेबसाइट पे इसकी मिल जाएगी, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आयु सीमा यहाँ पे 18 वर्ष से लेकर जो है 28 वर्ष के बीच में जो भी कैंडिडेट हैं वो आवेदन कर सकते हैं। और ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 3 साल की छूट मिल जाएगी। एससी और एसटी से जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे जो है वह 5 साल की छूट मिल जाएगी, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद दोस्तों वेतन की बात करी जाए तो चयनित उम्मीदवारों को जो है वह 13,500 जो है रुपये प्रति माह वेतन स्टार्ट होंगे और आगे आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। लास्ट डेट की बात करूँ तो 28 फरवरी 2022 का इसमें जो है डेट दिया गया है। चयनित उम्मीदवार यहाँ पे जो है कैसे होंगे, तो यहाँ पे कहा गया है कि चयनित उम्मीदवार के लिए जो है योग्य, योग्य उम्मीदवारों का चयन कंप्यूटर बेस्ड कॉमन लिखित कॉम्पिटिटिव परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। यहाँ पे कोई जो एक्सपीरियंस वगैरह नहीं भी है, उसके अलावा भी आप लोग आवेदन कर सकते हो। कैसे करना है आवेदन, मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का, जहाँ पे जाके आप लोग ऑनलाइन जो है मोड से आवेदन कर सकते हैं 28 फरवरी 2022 से पहले। आवेदन शुल्क यहाँ पे जो है वह कहा गया कि समान वर्ग के उम्मीदवारों को शुल्क के रूप में जो है वह 1200 रुपये देने होंगे, जबकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को वेतन शुल्क में जो है छूट प्रदान किया गया, किसी तरह की कोई चार्जेज नहीं लग रहे हैं। ये कहा गया कि ये वैकेंसी कहाँ की है, तो Jaipur Vidyut Vitran Nigam Limited ने जो है वह टेक्निकल हेल्पर के जो है 1520 रिक्त पदों पर जो है भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार 28 फरवरी 2022 तक जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वैसे डिटेल में यहाँ पे ऊपर में भी जानकारी दिया गया है कि बड़ा मौका है सभी कैंडिडेटों के लिए। जो Jaipur Vidyut Vitran Nigam लिमिटेड जो है वह 1035 पदों, पद पर जो है वह जोधपुर विद्युत Vitran Nigam के जो है वह तीन सौ संतानवे व अजमेर विद्युत वितरण के जो है और निगम के जो है करीब 80 पदों पे वैकेंसी आई है। तो सभी जानकारी तो मैंने दोस्तों दे ही दी है आप सभी को, और इसकी सभी इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप लोग जाइए, इसकी ऑफिशियल जो है वेबसाइट चेक कर सकते हैं जहाँ से आप लोग आवेदन कर सकते हैं, उसकी यहाँ पे जानकारी दी गई है नीचे डिस्क्रिप्शन में, और इसकी जो है वह नोटिफिकेशन का भी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। वैसे आप Telegram Group में भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे भी आपको सभी जानकारी मिल जाएगी। अगर ये दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।